Hello everyone, welcome back to Kusum's kitchen. आज मैंने ये बटाटा वड़ा यानी कि आलू वड़ा और आलू बोंडा घर पर बनाया है। बहुत डिलीशियस, बहुत क्विक रेसिपी है और बहुत ही इजी भी है। ये इंडिया का बहुत ही डिलीशियस स्ट्रीट फूड है जो वहाँ पर बहुत ही पॉपुलर है और हम इसे बहुत स्पाइसी और मज़ेदार बनाने वाले हैं। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ सबसे पहले विंडो के जस्ट नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे प्रेस करके और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। शुरू करते हैं रेसिपी को। सबसे पहले हम आलू बड़ा का बैटर बना रहे हैं, तो इसके लिए हमें चाहिए एक से डेढ़ कप बेसन। उसके अंदर मैंने यहाँ पर अजवाइन डाल दिया है एक चम्मच, यानी कि कैरम सीड। और इसमें कुछ और ड्राई स्पाइसेस हम डालेंगे जिससे थोड़ा सा इसमें टेस्ट आ जाए। तो वो है वन फोर्थ स्पून मैंने यहाँ पर हल्दी और one fourth spoon red chilli powder डाला है और सॉल्ट हमने ऐड किया है इस पर टेस्ट स्वादानुसार। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच नमक डाला है। और यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है ब्लैक सॉल्ट यानी कि काला नमक। इससे बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आता है। अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप कर दें। इसके अंदर हम पानी डालेंगे और एक स्मूथ सा बैटर रेडी करेंगे। इसके अंदर पानी हम धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके मिलाएंगे। इस मिक्सचर को हम जितना ज़्यादा फेंटेंगे उतना ही फ्लफ़ी और उतना ही क्रिस्पी हमारा आलू बड़ा बन करके रेडी होगा। तो आप इसे अच्छे से एक दो मिनट इस तरह से फेंट लें ताकि इसमें कोई लम्स भी ना रहे और आलू बड़ा भी एकदम क्रिस्पी बन करके रेडी हो। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख लें, इस तरह से अपनी कंसिस्टेंसी रखें। तो इसे एक तरफ रख देंगे और अब हम बनाएंगे आलू यानी कि पोटैटो का मसाला। तो इसके लिए हमने एक से डेढ़ चम्मच कुकिंग ऑयल एक फ्राइंग पैन के अंदर ले लिया है। जैसे ही ऑयल गर्म होता है, एक चम्मच जीरा, एक चुटकी हींग और एसफाइटिडा और इसी के साथ में जाता है एक चम्मच फैनल सीड। यहाँ बहुत छोटा वाला स्पून मैंने यूज़ किया है, आप ध्यान से ऐड करें। और इसी के साथ में हमने खूब सारा करी पत्ता और पाँच छः ग्रीन चिलीज़ ऐड कर दी है कटी हुई। एक बारीक कटा हुआ अनियन और प्याज। अनियन को हमें ब्राउन नहीं करना है, इसे सिर्फ ट्रांसपेरेंट होने तक कुक करना है। तो एक डेढ़ मिनट मिनट तक हम इसे इसी तरह से कुक कर लेंगे ताकि ये थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाए। इसी के साथ में हमें इसे चटपटा बनाना है, तो इसके अंदर कुछ और ड्राई स्पाइसेस भी हम ऐड करने वाले हैं।
और अब हम इसमें red chilli powder one spoon, धनिया पाउडर और करिएंडर पाउडर थ्री स्पून। ये जो मसाले का स्पून आता है वो वाला मैंने स्पून यूज़ किया है। और ये है हल्दी पाउडर और टर्मरिक पाउडर वन स्पून। फ्लेम को मैंने लो कर दिया है ताकि स्पाइसेस अच्छे से रोस्ट हो जाएं, भुन जाएं। और इसमें एक चम्मच गरम मसाला और ब्लैक पेपर पाउडर यानी कि काली मिर्च का पाउडर भी डाल दिया है। इन्हें हम सोते करेंगे, बिल्कुल हल्की फ्लेम पर हमें भूनना है। स्पाइसेस को भून लेने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे मैश किए हुए पाँच छः पटेटोज़। यहाँ पर मैंने कुल सिक्स पटेटोज़ यूज़ किए हैं और उन्हें बॉईल करके मैश कर लिया था स्किन निकाल देने के बाद। और इसे अभी फ्लेम को हमने कम कर दिया है और पाँच छः मिनट के लिए हमें कुक करना है। और इसी के साथ में हम यहाँ पर सॉल्ट ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने one and half spoon salt add कर दिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लें, क्योंकि कभी-कभी पटेटोज़ का साइज़ छोटा या बड़ा हो सकता है, तो जैसा आपको टेस्ट लगे उतना आप सॉल्ट ऐड कर लें। और जो आपको बड़े पीसेस दिख रहे हैं पटेटोज़ के, उसे स्पैचुला से इस तरह से प्रेस करके मैश कर लें। इसमें एक लेमन को स्क्वीज़ कर देंगे और इसमें हम डालेंगे खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया। सारी चीज़ों को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद में हम गैस को बंद कर देंगे। ये काफ़ी गर्म है अभी, तो हमने गैस बंद कर दिया है। और बंद होने के बाद इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और उसके बाद में हम बटाटा वड़ा यानी कि आलू वड़ा बनाना शुरू करेंगे। तो मिक्सचर जो है हमारा वो ठंडा हो चुका है और इस तरह से एक हैंडफुल अमाउंट अपने हाथों में ले लें। उसके बाद में कुछ इस तरह से हमें इसकी बॉल्स बना लेनी है। अगर आपको स्टिकी लग रहा है अपने हाथों में ये पटेटो यानी कि आलू का मिक्सचर, तो अपने हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगा सकते हैं। तो इस तरह की बॉल्स हमें बना करके रेडी कर लेनी है इससे। अभी ये वार्म है, बिल्कुल ठंडा नहीं है और बहुत गर्म भी नहीं है। मैं इजीली इसकी बॉल्स बना पा रही हूँ। तो इस तरह से आप बॉल्स बना लें। यहाँ हमने सारी आलू की बॉल्स बना ली हैं और इन्हें इस तरह से हम कॉट कर लेंगे। जो बैटर बनाया था हमने बेसन का, उसके अंदर। ऑयल हॉट हो चुका है हमारा फ्राई होने के लिए। फ्लेम को हमने हाई रखा हुआ है और इस तरह से हम इसमें बटाटा वड़ा, आलू वड़ा या आलू बोंडा जो भी आप कहें उसे केयरफुली ड्रॉप कर देंगे।
यहाँ पे आपको यही ध्यान रखना है कि आपका जो फ्लेम है वो काफ़ी अच्छे से हाई होना चाहिए। दो तीन मिनट में ये अच्छे से बन करके फ्राई हो जाएंगे। थोड़ी देर बाद हम आलू वड़ा को टर्न करके दोनों तरफ से फ्राई कर लेंगे और एक बैच में आप बहुत सारे आलू वड़ा फ्राई ना करें, अदरवाइज़ वो एक दूसरे से स्टिक हो जाएंगे। तो जैसे आप देख सकते हैं ये क्रिस्पी होने लगे हैं। अभी एक दो मिनट पहले ही मैंने इन्हें डाला था और टर्न करके हम दोनों तरफ से इन्हें फ्राई कर लेंगे। इन आलू इन आलू वड़ा को आप ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, जो बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है आलू वड़ा और ग्रीन चटनी का। तो गर्मा गर्म आलू वड़ा यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी क्रिस्पी और बहुत ही अच्छा आलू वड़ा बन करके रेडी हो गए हैं। कुछ सेकंड्स के लिए और हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप सभी से एक स्पेशल रिक्वेस्ट है कि कई बार हम घर में ज़्यादा खाना बना लेते हैं और उसे बाद में डस्टबिन में फेंक देते हैं। प्लीज़ कभी भी ऐसा ना करें। अपने आसपास हमेशा उन लोगों को देखें जिन्हें उस खाने की ज़रूरत है और ये खाना उन तक ज़रूर पहुंचाएं। तो आलू वड़ा काफ़ी क्रिस्पी हो चुका है, कलर भी इनका गोल्डन हो चुका है और इसे अब हम बाहर निकाल लेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। I hope आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही होगी और आप मेरे चैनल को फॉलो भी कर रहे होंगे। और अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ आप घंटी का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो ये हो गए हमारे आलू बड़ा, बटाटा वड़ा और आलू बोंडा बन करके रेडी। तो बनाएं, एंजॉय करें और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching my video.